जय Hind friends, once again you are welcome to mission airforce. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो पे हम जो आपके Indian history के टॉप टेन क्वेश्चंस की जो सीरीज चल रही है उसका पार्ट थर्ड देखेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये टॉप टेन क्वेश्चंस का पार्ट थर्ड है और हमारे दो पार्ट्स कंप्लीट हो चुके हैं। तो दोस्तों, आपके जो Indian history के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, चाहे आपका airforce हो, navy हो या फिर ssc या railway, जितने भी आपके इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन सभी को आपके डे बाय डे इसी प्रकार से पार्ट वाइज मैं यहाँ पे लेके आने वाला हूँ टेन टेन करके। तो ये सभी क्वेश्चंस इम्पोर्टेंट हैं आपके एग्जाम के लिए और सभी बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं। तो आपको वीडियो कंप्लीट देखना है और वीडियो देखने के बाद यदि आपको क्वेश्चंस का लेवल बहुत अच्छा लगे, आपके एग्जाम में आने लायक लगे, तो आपसे निवेदन है कि वीडियो को आप जितना हो सके आपसे मैक्सिमम शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए जो आज का हमारा वीडियो है वो स्टार्ट करते हैं। तो उससे पहले यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है वो है, इतिहास का जनक कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि जो हिस्ट्री का जनक है वो किसे कहा जाता है। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करूं तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ दोस्तों, हेरोडोटस। हेरोडोटस इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो आपके हिस्ट्री के यानी इतिहास के जो जनक हैं वो है हेरोडोटस। इसकी जो एक पुस्तक है, हेरोडोटस की पुस्तक है हिस्टोरिका, वो आपके एग्जाम में पूछ ली जाती है कि जो हिस्टोरिका बुक है वो किसकी बुक है। तो जो हिस्टोरिका जो बुक है वो आपके हेरोडोटस की बुक है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो है, मेगस्थनीज किसके शासनकाल में भारत आया? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि जो मेगस्थनीज था वो किसके शासनकाल में भारत यात्रा पे आया। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करूं तो वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए यानी चंद्रगुप्त मौर्य। जी हाँ दोस्तों, जो मेगस्थनीज था वो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में भारत आया, इसलिए जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी चंद्रगुप्त मौर्य।
ये चंद्रगुप्त मौर्य था, वो मौर्य साम्राज्य का यानी मौर्य वंश का शासक था। तो दोस्तों जो मेगस्थनीज था, जो यात्री भारत आया, उसने एक पुस्तक लिखी है इंडिका। ये पुस्तक आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इंडिका, जो कि मेगस्थनीज ने लिखी है। तो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इंडिका किसकी रचना है, तो ये इंडिका है मेगस्थनीज की रचना, तो इसलिए ये भी इसके लिए आपके एक्स्ट्रा फैक्ट है, वो भी आपको ध्यान रखना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number third. Question number third है, चीनी यात्री फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि जो चीनी यात्री फाहियान है वो किसके शासनकाल में भारत आया। तो इसके अगर करेक्ट आंसर की बात करूं तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ दोस्तों, चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय जो कि गुप्त वंश का शासक था, चंद्रगुप्त द्वितीय, उसके शासनकाल में जो चीनी यात्री फाहियान था वो भारत यात्रा पे आया। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके एग्जाम के लिए, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और यदि वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए व कंप्लीट देखने के बाद शेयर करना न भूलें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है वो देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन है, हेन सांग किसके शासनकाल में भारत आया? जी हाँ दोस्तों, जो हेन सांग था विदेशी यात्री जो भारत आया यात्रा पे, तो जो हेन सांग था वो वर्धन वंश के शासक हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत यात्रा पे आया। यानी ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। हेन सांग जो था वो हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत यात्रा पे आया। तो ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। इसके साथ जो इसका जो एक्स्ट्रा फैक्ट है, फैक्ट है वो ये है कि जो हर्ष हेन सांग था वो बिहार स्थित नालंदा विश्वविद्यालय में इसने शिक्षा प्राप्त की थी। ये भी एक्स्ट्रा फैक्ट है। नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है ये आपसे पूछ सकता है, तो बिहार, बिहार के नालंदा में। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखते हैं question number five. Question number five है, सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र मिलता है। जी हाँ दोस्तों, आपको ऑप्शंस में से बताना है कि किस एविडेंस यानी सब उसके अभिलेख के अकॉर्डिंग भारतवर्ष का जिक्र सबसे पहले मिलता है, किस अभिलेख में आपको भारतवर्ष की जानकारी सबसे पहले प्राप्त होती है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करूं तो वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ दोस्तों, हाथी गुम्फा अभिलेख। हाथी गुम्फा अभिलेख से भारतवर्ष की सर्वप्रथम जानकारी हमें प्राप्त होती है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number six. Question number six है, सर्वप्रथम भारत पर होने वाले हूण आक्रमण की जानकारी मिलती है? जी हाँ दोस्तों, जो हूण आक्रमण भारत पे हुए उनमें जो सबसे पहले हूण आक्रमण हुआ उसकी जो जानकारी है वो आपकी भीतरी स्तंभ लेख से मिलती है। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, भीतरी स्तंभ लेख। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seven. Question number seven है सती प्रथा की जानकारी, यानी सती प्रथा का प्रथम साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे अकॉर्डिंग। तो जो सती प्रथा का जो प्रथम साक्ष्य मिलता है वो मिलता है आपका एरण अभिलेख से। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। एरण अभिलेख से भानुगुप्त के मंत्री भोजराज की पत्नी के शहीद होने पे, उसके पति के मरने पे, मतलब उसकी पत्नी ने वहां पे सती हो गई थी, तो इसलिए एरण अभिलेख में इसकी जानकारी मिलती है सती प्रथा की सबसे पहले। तो ऑप्शन नंबर ए इसके इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, एरण अभिलेख सती प्रथा की जानकारी देता है सबसे पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number eight. Question number eight है, सर्वप्रथम सिक्कों पर लेख लिखने का कार्य किसने किया? तो दोस्तों इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करूं तो वो हो जाएगा आपका हिंदू यूनानी। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, हिंदू यूनानियों ने सर्वप्रथम सिक्कों पर लेख लिखने का कार्य किया। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखते हैं question number nine. Question number nine है, इतिहास का वह भाग जिसमें लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं था, निम्न ऑप्शंस में से वो भाग क्या कहलाया? तो देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करूं तो वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जी हाँ दोस्तों, प्राग ऐतिहासिक काल। तो दोस्तों इसमें एक्स्ट्रा फैक्ट मैं आपको बताऊं तो जो इतिहास है उसे तीन भागों में विभाजित किया गया है। जी हाँ दोस्तों, तीन भागों में डिवाइड किया गया है, प्राग ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और इतिहास। तो इनमें जो अंतर है वो अंतर क्या है? तो दोस्तों जो प्राग ऐतिहासिक काल है उसके अ-, उसके अंदर आपको कोई भी लिखित साक्ष्य प्राप्त नहीं हुआ। जी हाँ दोस्तों, जो प्राग ऐतिहासिक काल है उसमें कोई भी लिखित साक्ष्य उपलब्ध नहीं था, जबकि जो आपका आद्य ऐतिहासिक काल है उसमें उसके अंतर्गत लिखित साक्ष्य तो उपलब्ध था लेकिन उसे पढ़ा नहीं जा सका। जी हाँ दोस्तों, उसकी मतलब लिपि की हमें ज्ञान नहीं था इसलिए वो पढ़ा नहीं जा सका। और जो आपका इतिहास है ऑप्शन नंबर सी में दिया है इतिहास। इसके अंदर लिखित साक्ष्य भी आपको प्राप्त हुआ और हम उसे पढ़ भी पाए। जी हाँ दोस्तों, लिखित साक्ष्य भी उपलब्ध हुआ और उसे पढ़ भी पाए, डिकोड भी कर पाए। तो इसलिए ये तीन, तीनों में डिवाइड किया गया है इतिहास को, प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और इतिहास। तो ये आपके इसी प्रकार से डेफिनेशन बना के एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन है, मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? जी हाँ दोस्तों, आपको बताना है कि सर्वप्रथम मनुष्य ने किस धातु का प्रयोग किया। तो इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करूं तो वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ दोस्तों, तांबा। सर्वप्रथम मनुष्य ने तांबा धातु का प्रयोग किया। तो दोस्तों ये तो था हमारा वीडियो, और अब देखते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। तो दोस्तों जो लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन किया था वो था आपका वन वर्ड। जी हाँ दोस्तों, इंग्लिश वोकेब का वन वर्ड था, वो आपको बताना था। तो वन वर्ड क्या था? One who knows foreign language, यानी जो विदेशी भाषाओं का जानकार है उसे एक शब्द में क्या कहेंगे। तो दोस्तों इस क्वेश्चन के लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका लिंग्विस्ट। जी हाँ दोस्तों, ये जो लिंग्विस्ट है विदेशी भाषाओं का जानकार, इसके लिए वन वर्ड हो जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो लिंग्विस्ट है इसी से रिलेटेड एक और वर्ड है आपका पॉलीग्लॉट। जी हाँ दोस्तों, पॉलीग्लॉट आपका इसी से रिलेटेड एक वर्ड और है पॉलीग्लॉट, जिसका अर्थ होता है बहुत सारी भाषाओं का जानकार। जी हाँ दोस्तों, जो आपका पॉलीग्लॉट है वो बहुत सारी भाषाओं का जानकार होता है, और जो आपका लिंग्विस्ट है वो विदेशी भाषाओं का जानकार होता है। ये कॉमन डिफरेंस है इन दोनों में। तो आपके एग्जाम में navy, airforce, ssc में काफ़ी बार ये जो वन वर्ड है वो रिपीटेड है। तो जो आज का आपके लिए क्वेश्चन है उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, और सभी भाइयों को कमेंट बॉक्स में आंसर देना है, ज़रूर देना है। तो जो क्वेश्चन है आपके लिए वो है कि टिन का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन सा है। जी हाँ दोस्तों, आपको कमेंट बॉक्स में करेक्ट आंसर देना है कि टिन का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन है। यदि आपको आंसर नहीं आता तो आप गूगल करके आंसर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। इससे फ़ायदा ये होगा कि जो क्वेश्चन आप गूगल करोगे वो क्वेश्चन डेफिनेटली फ्यूचर के लिए आपके लिए वो क-, पक्का होने वाला है, यानी वो याद होने वाला है हमेशा के लिए। तो आप आंसर ज़रूर कीजिए, और यदि आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे तो प्लीज़ आप सभी से निवेदन है वीडियो को मैक्सिमम शेयर कीजिए, वह आप मुझे यानी भाई का, आपके अपने भाई का सपोर्ट ज़रूर कीजिए। तो चलिए दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी प्रकार एक अच्छे कंटेंट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।